हरे कृष्णा। तो अगर सभी लाइफ का प्रश्न जो है वो भगवद गीता में दिया गया है तो फिर क्यों नास्तिकवाद एग्जिस्ट होता है? मतलब लोग क्यों नास्तिक बन जाते हैं? अगर सारे प्रश्न है भगवद गीता में, भगवद गीता पढ़ो और भगवान के ऊपर विश्वास रहो। सो, हम देखेंगे ये एक्चुअली सच है, लग रहा है इतना आसान है लेकिन इतना आसान नहीं है। तो लोग क्यों नास्तिक बन जाते हैं? तो ये समझो अगर भगवद गीता स्वीकार नहीं करना, कुछ तो दूसरा धर्म का ग्रंथ या कोई कुछ भी जो अच्छी चीज़ को स्वीकार क्यों नहीं करे, वो लोग क्यों नास्तिक बन जाते हैं? तो इसमें हम देख सकते हैं कि भगवान सबका हृदय में स्थित है और भगवान जैसे लोगों का इच्छा है, जैसे जीवात्मा का वृत्ति है और इच्छा है, उस तरह से भगवान उसको गाइड करेंगे। तो जितना जीवात्मा द्वेषी है भगवान के ऊपर या दूसरा जीवात्मा के ऊपर, अगर हम द्वेष कर रहे हैं दूसरा जीवा के ऊपर, एक्चुअली वास्तव में हम भगवान के ऊपर द्वेष करते हैं, क्योंकि सभी जीवात्मा जो है भगवान के से ही आते हैं, भगवान ही सभी का स्रोत है। हाँ? एक चीज़ को अगर हम द्वेष द्वेषी कर रहे हैं, मतलब एक्चुअली वास्तव हम भगवान के ऊपर द्वेष कर रहा है। सो इसलिए हम देखेंगे लोग नास्तिक क्यों बन जाते हैं, क्योंकि वो द्वेष भावना के कारण कि भगवान क्यों स्वीकार करना। तो वास्तव में ऐसे लोगों को खुद को लग रहे भगवान है, मैं ही पावरफुल है, मैं ही सबसे चीज़ है, हाँ, सब आंसर्स मैं बता सकता हूँ। तो ऐसे के विचार है, ऐसा का मन, तो भगवान बोले चलो आप मुझे, अब आपका कुछ इच्छा नहीं है मुझे जानने के लिए, और दूर जाओ और दूर जाओ। तो ऐसे ऐसे लोगों को बहुत उनका परिस्थिति या अवस्था ऐसा मिलेगा जहाँ उसका कुछ भी प्रलोभन नहीं मिलेगा कि भगवान का याद करने के लिए, या कुछ भी चांस नहीं मिलेगा भगवान के बारे में जानने के लिए, क्योंकि उसका इच्छा भी नहीं है भगवान को जानने के लिए। सो, अगर केवल बुक पढ़ने से हमारा वृत्ति या मन या श्रद्धा बढ़ जाते हैं, सो ऐसे फिर एक भगवद गीता में सारे स्कूल का सिलेबस बनना चाहते हैं, वो सब लोग आस्तिक बन जाते हैं, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि वास्तव में श्रद्धा भगवान के ऊपर, भक्ति के ऊपर, शास्त्र के ऊपर, ये श्रद्धा कहाँ से आता है? ये श्रद्धा भक्त का संग में आता है। तो इसलिए चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि साधु संग जो है ये सबसे बड़ा मुख्य अंग है। शुरू से, अभी से और आगे में साधु का संग है सबसे मुख्य अंग है, क्योंकि जितना हम संग लेते भक्तों का, उतना हमारा श्रद्धा बढ़ जाते हैं। तो सोचो मत कि अभी मैं कभी नास्तिक नहीं बन सकता हूँ। ऐसा बहुत सारे लोग जो अभी भी आस्तिक हैं, अभी भगवान के ऊपर विश्वास करते हैं, लेकिन उसके जीवन में कुछ दुर्घटना आए, कुछ मुसीबत आ जाता है, जहाँ वो तुरंत भगवान के ऊपर विश्वास का जो है वो भी चला जाता है। तो इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि भक्त का संग लेने का। जितना हम भक्त का संग लेंगे तो उतना हमारा श्रद्धा जो है वो बढ़ जाते हैं। हरे कृष्णा।